Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे Stellar English book class five से एक न्यू लेसन जो कि है lesson number four, Rip Van Winkle. Dear viewers, अगर आपका भी कोई रिक्वेस्टेड लेसन हो तो आप मेरे इस ईमेल एड्रेस पे अपनी उस लेसन के पीडीएफ को शेयर करें। मैं जल्द से जल्द उस लेसन का वीडियो लेकर आऊँगी। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज के लेसन की तरफ और समझते हैं इसको लाइन बाय लाइन। तो ये एक शॉर्ट स्टोरी है जो कि किसी अमेरिकन ऑथर के द्वारा लिखी गई है जिनका नाम है वॉशिंगटन। तो आइए देखते हैं इस लेसन में क्या होता है। इसमें एक कैरेक्टर है जिसका नाम है Rip Van Winkle. वो एक बहुत ही लेज़ी और आलसी व्यक्ति थे जिसकी वाइफ उनसे हमेशा चिड़ी चिड़ी सी रहती थी। और अल्टीमेटली लास्ट में क्या हुआ, वो कहीं चले गए। तो आइए देखते हैं वो कहाँ गए और वहाँ पे उनके साथ क्या-क्या हुआ। तो चलिए समझते हैं। Long ago in North America lived Rip Van Winkle, a simple, good-natured but lazy man. बहुत सालों पहले की बात है, नॉर्थ अमेरिका में एक इंसान रहता था जिसका नाम था Rip Van Winkle. वो बहुत ही सिंपल था और उसका नेचर बहुत ही अच्छा था, पर वो एक बहुत ही आलसी व्यक्ति था। He was always willing to help his neighbors and listen to what was troubling them. उसकी एक आदत बहुत ही अच्छी थी कि वो हमेशा अपने आस पड़ोस के लोगों की चिंता करता था और उनकी मुसीबतें, उनके प्रॉब्लम्स उनसे सुना करता था कि उनको कौन सी चीज़ परेशान कर रही थी और उनकी हेल्प भी करता था। Everyone in the village liked him. हर कोई उस छोटे से गांव में उसे बहुत प्यार करता था। He was very popular among the villagers and the children were especially fond of him. वो बहुत ही पॉपुलर था, यानी बहुत ही फेमस था अपने पूरे विलेजर्स के बीच, और वहाँ के बच्चे उसे खूब ज़्यादा पसंद करते थे। He played with them, taught them to fly kites and told them long interesting story. वो उनके साथ खेलता था, उनके, उनको पतंग उड़ाना सिखाया करता था और उनको बहुत लंबे लंबे और इंटरेस्टिंग स्टोरीज भी सुनाता था। He loved to spend time with his little daughter too. उसको अपनी एक छोटी सी बेटी थी उसकी, उसको उसके साथ वक्त बिताना बहुत अच्छा लगता था। Unfortunately his wife was bad tempered. पर दुर्भाग्यवश उसकी वाइफ जो थी वो छोटे-छोटे बातों पे उससे चिड़ी रहती थी। And nagged poor Rip all day long, और उससे हर समय पूरे दिन उसकी शिकायतें करती रहती थी। कहीं ना कहीं Rip Van Winkle की वाइफ उससे बहुत चिढ़ती थी क्योंकि वो घर का बिल्कुल भी काम नहीं करता था और खेतों में भी जाकर उसकी मदद नहीं किया करता था।
She complained, you are always willing to help others. तुम्हारी बहुत गंदी आदत है, उसने कंप्लेन करते हुए कहा। तुम हमेशा दूसरों की मदद करते हो, but you don't do any work at home. लेकिन तुम घर का बिल्कुल भी कोई काम नहीं करते हो। और इन द फार्म, या फिर तुम खेतों में भी बिल्कुल मेरे सहयोग नहीं करते हो। Our family is in rags. हमारी जो फैमिली है वो बहुत ही निर्धन है, यानी कि रैग्स का मतलब होता है बिल्कुल फटी हालत में, यानी कि बहुत गरीब। आइए नेक्स्ट पेज की तरफ बढ़ते हैं। In order to get away from his nagging wife, he would often take his gun and go to the Catskill Mountains with his constant and faithful companion Wolf, his dog. अपनी नैगिंग करती हुई वाइफ से, यानी कि हमेशा फॉल्ट निकालती थी उसकी वाइफ उसमें, उससे वो तंग आकर वो कभी-कभार चले जाया करता था माउंटेन पे। कौन से माउंटेन पे? कैटस्किल माउंटेन्स पे। वहाँ पे वो अपना बहुत ही वफादार कंपेनियन यानी साथी को लेकर जाता था, जिसका कि नाम था वुल्फ, पर वो था एक doggy. One day he went to the mountains and spent the entire day there. एक दिन वो पहाड़ों पे चले गया और वहाँ पे पूरा दिन उसने वहीं पे बिताया। He liked to go there as he rested a cool breeze blew. वो वहाँ पे जाना बहुत पसंद करता था। जैसे ही उसने थोड़ी देर के लिए आराम करने को सोचा, एक बहुत ही ठंडी हवा का झोंका वहाँ से बहा। In fact he fell asleep under a tree. उसे इतना अच्छा लगने लगा, ठंडी ठंडी हवा भी बह रही थी, तो वो वहाँ पे सो गया। When he woke up, it was already evening. He was heading back home. When Rip was surprised to hear someone call out his name. वो जब उठा तो उसने देखा, अरे ये तो शाम हो गई है। अब वो अपने घर की तरफ बढ़ने लगा कि चलो घर वापस चलते हैं। पर अचानक से बहुत ही सरप्राइज हुआ रिप वहाँ पे कि किसी ने उसका नाम ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया, Rip Van Winkle, Rip Van Winkle, इस तरीके से कोई उसे आवाज़ दे रहा था। He turned and saw a strange little man going up the mountain slope. उसने पीछे मुड़कर देखा कि यहाँ पे तो एक छोटा सा बौना सा व्यक्ति है जो कि एक बहुत बड़ा सा बैरल उठाया हुआ है, यानी कि एक देखिए कुछ स्टोर करने के लिए, पानी स्टोर करने के लिए ड्रम जैसा पिक्चर में आप देख सकते हैं, उस बौने व्यक्ति ने उसको उठाया है। He was bending under its weight. वो इतना ज़्यादा भारी था वो बैरल कि वो बौना व्यक्ति उसके भार तले दब चुका था। The stranger asked Rip to help him. Stranger ने उसको कहा, यानी कि उस बौने आदमी ने उससे कहा, प्लीज़ मेरी हेल्प करो, ये बहुत भारी है। सो ही डिड. तो उसने उसकी मदद करी। आप सभी को तो पता ही है कि Rip Van Winkle हमेशा दूसरों की मदद करना उसे अच्छा लगता था। एंड they went ahead और वो लोग आगे बढ़ने लगे। Rip also heard the sound of distant thunder उसे कहीं दूर से एक बादल गरजने की आवाज़ भी सुनाई दी। Soon they reached an open clearing जल्दी ही वो वहाँ पहुँच गए जहाँ उनको जाना था। ओपन क्लियरिंग का मतलब होता है ऐसी जगह जो कि बिल्कुल खाली हो और वहाँ पे खूब सारे ट्रीज जो थे वो कट कर दिए गए हैं ताकि वहाँ पे एक ओपन एरिया रहे। Next stanza Rip was astonished to see many strangely dressed little men playing.
Nine pins.
They were rolling ball and it was the noise which had sounded like thunder. तो रिब काफ़ी हैरान होता है छोटे छोटे बौने लोगों को देखकर वो आश्चर्यचकित रह जाता है। एस्टोनिश्ड का मतलब होता है सरप्राइज, बहुत ज़्यादा सरप्राइज में आ जाना। और वो लोग कुछ खेल रहे थे।
Nine pins nine pins का मतलब है।
ए ट्रेडिशनल बॉलिंग गेम, जैसे कि हम लोग खेलते हैं ना बॉलिंग मॉल वगैरह में, तो वैसा ही कुछ उनका भी गेम था। आप फोटो में देख सकते हैं। और वो कर क्या रहे थे, वो एक बॉल को रोल कर रहे थे। वही बॉल का नॉइज़ था जो कि रिप को थंडर की तरह लग रहा था। यानी रिप ये सोच रहा था कि शायद बादल गरज रहे हैं कहीं दूर से, पर वो बादल की आवाज़ नहीं थी, वो इस बॉल की वजह से ऐसा साउंड आ रहा था। The man looked serious and were absolutely quiet while playing. खेल खेलते टाइम वो छोटे छोटे बौने काफ़ी ज़्यादा सीरियस थे और बिल्कुल ही चुपचाप खेल रहे थे। When the dwarfs noticed Rip, they stopped the game and stared at him. जैसे ही उन्होंने देखा कि यहाँ पे कोई दूसरा एक अजीब सा इंसान जो कि रिप था, तो उन्होंने अपना गेम रोक दिया और सब उसको एक टक से देखने लगे। They took the barrel and emptied its contents into big containers with handles. उन्होंने वो बैरल लिया रिप के हाथ से और उसको एक बहुत बड़े से कंटेनर में खाली कर दिया जिसमें कि बहुत सारे हैंडल्स भी थे। They drank from it and offered it to Rip too. वो सारे बौने उस पानी को पीने लगे और रिप को भी थोड़ा सा पीने के लिए दिया। Since he was very thirsty he drank it and liked it. तो रिप क्योंकि बहुत ज़्यादा थक चुका था चढ़ाई करके, तो उसने उस जो भी उसको लिक्विड दिया था उसको पी लिए और वो बहुत पसंद किया उसने उस चीज़ को, तो उसने और भी थोड़ा सा और पी लिया। He took more of it and soon drifted into a deep deep sleep. जैसे ही रिप ने उस पानी को पिया वो गहरी नींद में सो गया।
When Rip awoke, it was a bright morning. There was sunshine around and he thought he had slept all night. जैसे ही रिप सोकर उठा उसे देखा उसने देखा कि चारों ओर खूब तेज़ रोशनी थी, यानी कि सुबह हो चुकी थी, और उसने ये सोचा कि शायद मैं सारी रात कल सो गया था। The dwarfs were not to be seen. वहाँ पे ड्वार्फ्स यानी कि बौने उधर नहीं थे। He looked for his dog. वो अपने डॉगी को खोजने लगा, वुल्फ, जिसका कि नाम था Wolf, but could not find him, पर डॉगी उसे नहीं मिला। He began to make his way down the mountains to his village carrying his gun. तो वो अपने गन को उठाता है और नीचे की ओर अपने गाँव में जाने के लिए शुरू हो जाता है। To his utter surprise everything has changed. तो उसको एक पूरी तरीके से नया सरप्राइज़ मिलता है कि उसके गाँव में सब कुछ बदल चुका होता है। Next page, he did not remember how long he had slept. He met many people in the village, but no one recognized him. He thought he knew everyone who lived there, but he could not recognize them either. तो रास्ते में चलते चलते जब वो अपने गाँव में पहुँचा तो उसने खूब सारे विलेजर्स को देखे, पर कोई भी उसे नहीं पहचान पा रहा था और ना कि वो किसी को पहचान पा रहा था। He stroked his beard. तो उसने अपने बियर्ड को moved the hand gently over something, यानी कि अपने दाढ़ी को इस तरीके से सहलाया उसने। Which he realized was over a foot long and grizzled. तो उसे ये महसूस हुआ कि अरे मेरी दाढ़ी तो बहुत लंबी हो चुकी है और वो ग्रे कलर की हो गई है, यानी कि पक गई है, सफ़ेद हो चुकी है। He wondered how long he had been slept. तो वो सोचने लगा, अरे मैं तो बस एक रात के लिए सोया था, तो मेरी दाढ़ी सफ़ेद कैसे हो गई, पता नहीं मैं कितनी रातें सो चुका था वो पानी पीने के बाद। He looked around and saw new houses and buildings everywhere as he moved towards his house. The streets looked different and it was not easy to find his way home. तो जैसे ही वो इधर उधर देखना शुरू किया उसने, तो उसने कई सारे नए घर, नए बिल्डिंग्स को देखा और जैसे ही वो अपने घर की तरफ बढ़ने लगा तो उसको सारे स्ट्रीट्स भी बहुत अनजान लगने लगे और उसका घर खोज पाना उसके लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो गया था। People were dressed in different kinds of clothes and stared at him as they spoke in whispers. लोगों ने काफ़ी अलग तरीके के पोशाक पहन रखे थे, यानी बहुत ही डिफरेंटली उन्होंने कपड़े पहने थे और वो लोग उसे घूर घूर कर देख रहे थे और कान में एक दूसरे से कुछ बुदबुदाते हुए कह रहे थे। Some dogs even barked and chased him as if he were a stranger. काफ़ी कुत्ते उसके पीछे भौंकने भी लगे और उसका पीछा करने लगे जैसे कि वो कोई स्ट्रेंजर हो। The portrait of King George three On an inn had been replaced by one of George Washington. वहाँ पे एक स्टैचू हुआ करती थी जॉर्ज थ्री की, जो कि रिप्लेस कर दिया गया था जॉर्ज वॉशिंगटन के स्टैचू से। At last Rip reached his house but could not believe his eyes. आखिरकार रिप अपने घर तक पहुँच ही गया, पर उसे अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हुआ जो दृश्य वो देख रहा था। It was in ruins and it appeared that no one had lived there for years. वो पूरी तरीके से टूट चुका था। क्या रिप का घर पूरी तरीके से चकनाचूर हो चुका था और उस घर को देखकर ऐसा लग रहा था कि कई सालों से यहाँ पे कोई भी नहीं रहता है। Rip was puzzled and wandered away. He realized that he must have slept for many years and not just for one night. Rip को अब ये एहसास हो चुका था कि वो सिर्फ एक रात के लिए नहीं सोया था, वो कई सालों के लिए गहरी नींद में सो चुका था और अब उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तो वो परेशान होकर इधर-उधर घूमने लगा। A large crowd gathered around him. उसके आसपास कई सारे लोगों की भीड़ लग गई। He looked at them and cried. वो उनको देखकर घबरा गया और रोने लगा। I am Rip Van Winkle. मैं Rip Van Winkle हूँ। Doesn't anyone here remember me? क्या आप लोग में से कोई भी मुझे नहीं पहचानता है? He discovered that his wife had died and most of his friends were killed fighting in the American Revolution. वहाँ पे एक अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ था जो कि एक वॉर थी, एक लड़ाई थी। 1775 से लेकर के 1783 तक वो वॉर चली थी, जिसमें कि 13 British colonies in North America broke free from British rule and became the United States of America. तो ये एक वॉर था जिसमें कि ब्रिटिश कॉलोनीज़ जो कि नॉर्थ अमेरिका में थी उनको आज़ादी मिली ब्रिटिश रूल से और फिर जन्म हुआ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का। तो उसी बीच इस वॉर में उसकी वाइफ और उसके सारे नज़दीकी दोस्त सारे लोग मारे गए थे। He also realized that he had been away from the village for 20 years. तो उसको ये एहसास हुआ कि अब 20 साल हो चुके हैं जब कि रिप अपने गांव से दूर है। His grown up daughter was there with her baby in arms. उसकी बेटी उस भीड़ में खड़ी थी जिसके हाथ में एक छोटा सा बेबी भी था। तो जैसे ही रिप की बेटी ने उसे देखा, उसका नाम जानने के बाद वो उसे अपने साथ ले गई। She took him with her. Her baby's name was Rip. उसके बेबी का नाम भी उसने अपने पिताजी के नाम पे ही रखा था। उसके बेबी का नाम था Rip. He continued to lead an ideal and happy life there. तो वो वहाँ पे खुशी-खुशी रहने लगा अपनी बेटी के साथ।
He would tell others stories and also about the dwarfs he had met on the mountains. तो वो आते जाते जो भी लोग उसे मिलते थे उनको अपनी ये कहानी सुनाया करता था कि कैसे पहाड़ में उसे बौने मिले थे और वहाँ जाते ही उसने वो शरबत या फिर पानी पिया और कैसे वो गहरी नींद में 20 सालों के लिए सो गया था। तो ये था हमारा आज का लेसन Rip Van Winkle. काफ़ी रिक्वेस्टेड वीडियो था ये। काफ़ी मदर्स मुझे कमेंट्स करते थे, मुझे डीएम्स करते थे कि प्लीज़ मैम आप ये वीडियो बनाइए। तो हाजिर हूँ मैं आप सभी की रिक्वेस्ट पे इस वीडियो के साथ। जल्दी ही मैं इसका question answer book back exercises भी लेकर आऊँगी, तो मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे। ये एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव चैनल है, आपके फ़ायदे की चीज़ है इस चैनल में, तो क्यों ना आप सभी मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Perky underscore Mum. तो चलिए मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Bye bye, take care.